एजेंट Argylle एक टेररिस्ट महिला लिग्रांज को पकड़ने के लिए ग्रीस के एक पब में आता है। वो वहाँ पहुंचकर लिग्रांज के साथ डांस करता है, लेकिन इससे पहले Argylle उसे पकड़ पाता। लिग्रांज पहले से ही उसके एजेंट होने वाली बात जानती थी और इसी वजह से वहाँ मौजूद सारे लोग Argylle को बंदूक की नोक पर घेर लेते हैं और लिग्रांज वहाँ से निकल जाती है। तभी Argylle अपनी एक साथी कियारा को अपनी सिचुएशन के बारे में बताता है। तो कियारा अपने लैपटॉप से कुछ सेटिंग्स करके पूरे पब को धुएँ से भर देती है। Argylle धुएँ का फ़ायदा उठाता हुआ बाहर आकर कियारा के साथ वहाँ से निकलने लगता है, लेकिन तभी लिग्रांज उन पर ताबड़तोड़ गोलियाँ चला देती है और बाइक से निकल जाती है। अब एक गोली कियारा को लगने की वजह से Argylle उसके पास रुकता है तो उसकी एजेंसी का डायरेक्टर फाउलर कियारा को वहीं छोड़कर उसको लिग्रांज को पकड़ने के लिए कहता है, लेकिन गाड़ी के पंचर हो जाने की वजह से वो उसके पास खड़ी मिनी जीप के सहारे वहाँ की छतों पर उसको ड्राइव करता हुआ लिग्रांज को पकड़ने की बहुत कोशिश करता है, लेकिन जब वो उसके हाथों से निकल जाती है तो वो अपने एक और साथी वाइट को कॉल करके बताता है कि वो तुम्हारे रास्ते में ही आ रही है। तो वायट लिग्रांज के पास आते ही उसको उसकी बाइक से ही उठा लेता है। अब पकड़े जाने पर वो दोनों को अपना फ़ोन खोलकर उसमें सबूतों को दिखाते हुए बताती है, हम दोनों का बॉस एक ही है और वो डायरेक्टर फाउलर ही होता है। इतना बताकर लिग्रांज अपने लॉकेट में छुपा जहर खाकर दम तोड़ देती है। अब डायरेक्टरेट के इस धोखे की वजह से Argylle अपने साथी के साथ बागी हो जाता है और अपनी डिवीज़न के खिलाफ सबूतों से भरी मास्टर फ़ाइल को, जो कि एक सिल्वर बुलेट के आकार की पेन ड्राइव में होती है, उसको हासिल करने के लिए लंदन के सबसे बड़े हैकर के पास जाता है। उसको उससे बात करने के लिए एक फ़ोन दिया जाता है। असल में ये सब एक स्पाई नोबल राइटर एली की कहानी होती है और वो अपनी फोर्थ एडिशन बुक सबको पढ़कर सुना रही होती है। वो अपने द्वारा बनाए हुए किरदार Argylle के ऊपर अपनी फिफ्थ बुक लिख रही थी, लेकिन वो उसका एंड पूरा नहीं कर पा रही थी। वो राइटर्स ब्लॉक में फंस गई थी, जिसमें लेखक की कल्पना काम करना बंद कर देती है। लेकिन जो एंड उसने लिखा था, वो उसकी माँ को पसंद नहीं आता। तो इसके एंड पर काम करने के लिए वो खुद उसके यहाँ आने के लिए कहती है। इस पर एली उनकी बात मान जाती है, लेकिन कुछ सही से ना लिख पाने की वजह से एली अपना लास्ट चैप्टर खुद ही डिलीट कर देती है। लेकिन अगली सुबह एली अपनी बिल्ली के साथ अपनी माँ के पास जाने के लिए ट्रेन से निकल जाती है। वहीं ट्रेन पर लंबे बाल और दाढ़ी वाला अजीब सा आदमी एली के सामने आकर बैठ जाता है और वो उसी की बुक पढ़ता हुआ एली को पहचान लेता है। फिर एली के पूछने पर वो अपने आप को एक असली जासूस बताता है। इतना सुनते ही एली को उसमें अपनी बुक का किरदार Argylle दिखाई देने लगता है। वो एली को बताता है, हम यहाँ दुश्मनों से घिरे हुए हैं और हम पर कभी भी हमला हो सकता है। तभी एक आदमी एली का ऑटोग्राफ लेने आता है, लेकिन उसके हमला करने से पहले ही एडन उसको पेल देता है। तभी वहाँ और लोग आ जाते हैं और लड़ाई शुरू हो जाती है। एली इतनी मार धाड़ देखकर बहुत ज़्यादा डर जाती है, लेकिन उसको एडन में Argylle ही दिखाई दे रहा होता है। एडन वहाँ हर एक आदमी को मारता हुआ एली को बचाने के लिए चलती ट्रेन के एंड पर आकर एली को पकड़कर अपनी कमर पर बंधे पैराशूट को खोल देता है, जिससे वो सेकंड्स के अंदर ट्रेन से बाहर आ जाते हैं और बच जाते हैं। लेकिन एली इतना ज़्यादा पैनिक हो जाती है कि वो बेहोश हो जाती है। फिर होश में आने पर एली खुद को एडिन के ठिकाने पर पाती है। एडिन अपने बाल और दाढ़ी काटकर उसके सामने आता है। तभी एली वहाँ के मॉनिटरिंग टीवी पर देखती है कि ट्रेन में पीछा कर रहे लोग उसके घर की तलाशी ले रहे हैं। एली को कुछ समझ नहीं आता, आखिर उसके साथ ये सब क्या हो रहा था। तो एडिन उसको बताता है, तुम्हारे बनाए किरदार सच में हैं और वो वैसा ही कर रहे हैं जैसे तुम लिखती जा रही हो। तुम्हारी फिफ्थ बुक के हिसाब से डिवीज़न का एक एजेंट बागी हो चुका है। वहीं दूसरी तरफ़ डिवीज़न का असली डायरेक्टर एडन और एली को ना पकड़ पाने की वजह से अपने डिप्टी डायरेक्टर को ही गोली मार देता है। फिर एडन एली को बताता है, मास्टर फ़ाइल यानी कि सिल्वर बुलेट लेने मैं उस हैकर के पास गया तो वो तय जगह पर आया ही नहीं, इसीलिए मैं अब पूरा डायरेक्टरेट डिवीज़न उसको ढूँढने में लगा हुआ है। अब क्योंकि सिर्फ़ तुमको ही पता है कि वो हैकर कहाँ हो सकता है, इसीलिए डायरेक्टरेट तुम्हारे पीछे हाथ धोकर पड़ा है। इतना सुनते ही एली उसको बताती है, मुझको हैकर के बारे में कुछ नहीं पता और एक नया चैप्टर लिखने के लिए मुझको बहुत research करनी पड़ती है, इसके लिए मुझे वो सारी जगह देखनी होंगी जहाँ की ये कहानी है। तो एडन उसको लंदन लाने के लिए प्राइवेट जेट का इस्तेमाल करता है। एली जेट को देखकर घबरा जाती है क्योंकि उसने आज तक कभी भी फ़्लाइट से सफ़र ही नहीं किया था। तो एली को पैनिक अटैक से बचाने के लिए एडिन उसको एक अपना पुराना किस्सा सुनाता है, जिसको सुनकर वो शांत हो जाती है। उसके बाद एडिन उसकी फिफ्थ बुक के हिसाब से उसको लंदन में हैकर से मिलने वाली जगह पर लेकर आता है और उससे कहता है कि इससे पहले डायरेक्टरेट हमें ढूंढ ले, तुम जल्दी से आगे की कहानी बता दो। डायरेक्टर रिटर को भी उसकी लोकेशन का पता चल जाता है। तो रिटर वहाँ लगे कैमरे पर डिजिटल ऑडियो रिसीवर को एक्टिवेट करवाकर उनकी बातें सुनने लगता है। वो जान जाता है कि एडिन उससे अगला चैप्टर लिखवा रहा है। इधर एली लिखना शुरू कर देती है कि जब हैकर Argylle से मिलने नहीं आया तो वायट और वो हैकर के फ़ोन को खोलते हैं। उनको उस एक हज़ार रुपए के फ़ोन में दो लाख रुपए की चिप मिलती है। असल में हैकर ने ही उसकी सैटेलाइट तक पहुँचने के लिए ये चिप डाली थी, लेकिन असलियत में एडिन ने वो फ़ोन फेंक दिया था। तो एडिन उसकी सैटेलाइट तक पहुँचने के लिए यूके की हर एक सैटेलाइट की लोकेशन की लिस्ट निकालता है। वो पूरी 69 होती हैं। इतनी सारी में से हैकर की सैटेलाइट को ढूंढना नामुमकिन था। तो एली हैकर के द्वारा निर्धारित मिलने वाली जगह से सबसे करीबी सैटेलाइट की लोकेशन का पता लगाकर हैकर के एड्रेस का पता लगा लेती है। इससे उनकी बातें सुन रहे डायरेक्टर रिटर को भी हैकर का एड्रेस मिल जाता है। एड्रेस पर पहुंचकर एडन को फ्लोर के नीचे एक सीक्रेट जगह का पता चलता है। वहाँ उनको एक छोटा सा सूटकेस मिलता है। उसे खोलने पर उनको कुछ पैसे, एक बोट की चाबी और हैकर के कोड भरी डायरी मिलती है, जिसको लॉग बुक कहते हैं। तभी डिवीज़न के लोग वहाँ आ जाते हैं। उन लोगों के कमरे में घुसने से पहले वो दोनों फ्लोर के नीचे उस सीक्रेट जगह पर छुप जाते हैं। लेकिन एली की बिल्ली एल्फी की आवाज़ के कारण एडन को सबके सामने आकर उनसे लड़ना पड़ता है। अब सबको मारने के बाद और लोगों के आने से पहले वो दोनों छत पर आ जाते हैं और उन लोगों से बचने के लिए जब एली नीचे खड़ी बोट के बगल में कूदने से मना कर देती है तो एडन उसकी बिल्ली को ही नीचे फेंक कर दिखाता है कि चादरों के नीचे गद्दे हैं और फिर एली के साथ उस पर कूदकर बोट लेकर वहाँ से निकल जाता है, जिसको हैकर ने पहले से ही अपने भागने के लिए सेट किया हुआ था। वहीं एडन और एली रात गुजारने के लिए एक होटल रूम लेते हैं। एडन लाख कोशिश करके हैकर के कोड को समझ नहीं पाता, लेकिन वो इतना जान लेता है कि ये किस कोड में लिखे हुए हैं, जिस वजह से एडन इतना ज़्यादा फ्रस्ट्रेटेड हो जाता है कि वो बाथरूम में जाकर अपने बॉस को कॉल करके कहता है कि एली ने मुझे पागल कर दिया है और उसके भेजे में गोली मार देनी चाहिए, लेकिन मैं बहुत जल्दी उसको तुम्हारे पास ला रहा हूँ, जिससे तुम इस किस्से को जल्दी से खत्म कर सको। एली उसकी ये बात सुनकर डर के मारे बिल्ली और हैकर की डायरी को लेकर वहाँ से भागकर अपनी माँ को कॉल करके बताती है कि वो बहुत बड़ी मुश्किल में है और फिर एली के कहने पर उसकी माँ लंदन में एक होटल का रूम बुक करती है, जहाँ उन्होंने अपनी एनिवर्सरी मनाई थी। अब एली जैसे तैसे रात कहीं गुजार कर सुबह अपनी माँ से मिलने होटल आती है। एली को घबराता हुआ देख उसकी माँ उससे बात पूछती है, लेकिन तभी उसके पापा की एंट्री होती है। वो कोई और नहीं, बल्कि डायरेक्टर रिटर ही होता है, जिसका मतलब था उसी का फादर उसे मरवाना चाहता था। एली उनको बताती है कि उसकी कहानियाँ सच हो रही हैं और एक सीक्रेट फ़ाइल पाने की वजह से एक असली डायरेक्टरेट उसके पीछे पड़ा हुआ है और वो हैकर की लॉग बुक को अपने पिता को दिखाती है। डायरेक्टर रिटर उसके एक एक पन्ने को देखता हुआ अपने चश्मे में लगे कैमरे से उसके हर एक पन्ने की फ़ोटो खींचने लगता है। तभी एडन वहाँ आकर डायरेक्टर रिटर पर गन तान कर एली को बताता है, ये तुम्हारे माँ बाप नहीं है। तभी रिटर अपनी पहचान उजागर कर देता है और ठीक उसी समय एली की माँ एली पर ही गन तान देती है। तो मौका मिलते ही एडन उसे गोली मारकर डायरेक्टर रिटर को बेहोश कर एली और हैकर की लॉग बुक लेकर होटल से बाहर निकल आता है। अब एली को अपनी बिल्ली छोड़कर एडन के साथ जाना पड़ता है। एली कुछ समझ ही नहीं पाती कि उसके साथ आखिर ये सब हो क्या रहा है। वो रोते रोते सो जाती है और जब अगली सुबह उसकी आँखें खुलती है, तब तक एडन उसे फ्रांस के एक फार्म हाउस ले आता है। वहाँ वो अपने बॉस एल्फी से उसे मिलवाता है। वो सीआईए का पूर्व डिप्टी चीफ था। वो एली को अपने वेयर हाउस के अंदर सीक्रेट कंट्रोल रूम में लेके आता है। वहाँ वो असली Argylle की फ़ोटो से दिखाता है और वो कोई और नहीं, बल्कि खुद एली ही थी और उसका असली नाम रेचल कायल होता है। तो वो घबराकर वहाँ से बाहर निकल आती है और एडन से कहती है, मैं बस एक राइटर हूँ। इस पर एडन गुस्सा होता हुआ अपनी बात को साबित करने के लिए धोखे से उस पर वार करता है, लेकिन एली उसके वार से खुद को बचा लेती है और खुद ही हैरान हो जाती है। उसके बाद एडिन उस पर लगातार कई वार करता है। रेचल उन सबसे बचती हुई उल्टा एडिन को ही पटक देती है। वहीं एल्फी और डायरेक्टर रिटर हैकर्स के कोड को डिकोड करने लगते हैं। अब एडन एली को सच्चाई बताना शुरू करता है कि हैकर से मिलने तुम ही गई थी, लेकिन वहाँ से वापस नहीं आई। हमें बस खबर मिली कि एक अनजान लड़की थेम्स नदी के किनारे बेहोश पड़ी है, लेकिन डिवीज़न वाले हमसे पहले वहाँ पहुंचकर तुमको अपने हॉस्पिटल ले जा चुके थे और फिर उनको जैसे ही पता चला कि तुम अपनी याददाश्त खो चुकी हो तो उन्होंने एक प्लान बनाया। उन्होंने अपनी साइकोलॉजी की डायरेक्टर को तुम्हारी माँ और डायरेक्टर रिटर को तुम्हारा पिता बनाकर तुमसे मिलवाया। उन्होंने तुम्हारा ब्रेन वॉश कर दिया और उस डॉक्टर ने तुम्हारे दिमाग को मैनिपुलेट कर दिया। फिर तुमने अपनी असली ज़िंदगी की यादों को अपनी कल्पना समझकर नोबल के रूप में लिखना शुरू कर दिया और अब तुम उनको सिल्वर बुलेट देने ही वाली थी। तभी एली को पता चलता है कि एडन पिछले पाँच सालों से उस पर नज़र रखे हुए था और असल ज़िंदगी में Argylle का साथी वाइट कोई और नहीं, बल्कि एडन ही होता है। तभी एली उसको बताती है कि उसके एक रीडर ने उसे एक आइडिया भेजा था तो वो उसके हिसाब से कियारा को अपनी अगली किताब में वापस ज़िंदा करने वाली थी। तभी एल्फी उनको बुलाकर बताता है कि उसने कोड्स को डिकोड कर लिया है। हैकर ने फ़ाइल सबा को दी थी। वो एक कीपर है जो लोगों के राज को महफूज रखती है और हैकर ने उसे बताया था कि सिल्वर बुलेट सिर्फ़ Argylle को दे, इसीलिए सबा Argylle के अलावा किसी और को फ़ाइल देगी ही नहीं। अब एली को कुछ याद न रह पाने की वजह से वो उसके पास जाने से मना कर देती है, लेकिन एल्फी उसे समझाता है कि अगर तुम्हें कुछ याद नहीं है तो तुम अपनी किताबों के किरदार बनकर वहाँ जाओ। फिर एडन उसे लेकर सबा के ठिकाने पर आता है। वहाँ एडन एली की घबराहट को दूर करने के लिए उसके साथ डांस करने लगता है। वहाँ वो एली को बताता है कि वो एक दूसरे से प्यार करते हैं। अब इससे पहले वो एक दूसरे को किस कर पाते, सबा एली को बुलावा भेज देती है। पहले तो एली उसके सामने घबराती है, लेकिन जब उसके अंदर का Argylle उसका हौसला बढ़ाता है तो वो सबा से अपना सामान वैसे ही मांगती है जैसे रेचल कायल उससे मांगती, तो सबा उसे बक्सा दे देती है। एली के हाथों में अब सिल्वर बुलेट थी तो वो सबा के ही कंप्यूटर में उसे खोलकर जांचती है, लेकिन तभी उसको उसमें कुछ ऐसा मिलता है जिससे उसके होश उड़ जाते हैं। अब उसके बारे में वो जैसे ही ईडन से बात करने वाली होती है, तभी डॉक्टर कार्लोस और अपने आदमियों के साथ वहाँ आ जाती है। असल में जब एडन ने उसे गोली मारी थी तो उसने बुलेट प्रूफ जैकेट पहने हुई थी। फिर डॉक्टर उन्हें चाय पिलाकर एली को याद दिलाती है कि वो हैकर से मिलने उसके फ्लैट पर पहुँच गई थी और उसने ही हैकर से सिल्वर बुलेट लेकर उसको गोली मार दी थी। उसके मरते ही उसके फ्लैट में सेल्फ डिस्ट्रक्शन मोड ऑन हो गया था।
जिससे वहाँ पर ब्लास्ट हो गए और वो खिड़की को तोड़ती हुई थेम्स नदी में जा गिरी थी। उसी हादसे में उसकी याददाश्त चली गई थी और उसको जो सिल्वर बुलेट के अंदर होश उड़ा देने वाली चीज़ मिली थी, वो ये थी कि वो खुद डिवीज़न की टॉप एजेंट थी। एडन को उसके डबल एजेंट होने का पता चलते ही वो भड़क उठता है, लेकिन चाय में नींद की दवा मिली होने की वजह से वो तीनों बेहोश हो जाते हैं। फिर एली की आँखें डायरेक्टर रिटर के पास उनके डिवीज़न के कंट्रोल टावर में खुलती है, जहाँ वो सिल्वर बुलेट को डिस्ट्रॉय करके एली से एल्फी के एड्रेस के बारे में पूछता है। तो एली उससे कहती है कि उसे याद नहीं। लेकिन एडिन जानता है, वही नींद में मुझको वहाँ लेकर गया था। वो लोग एल्फी का एड्रेस निकलवाने के लिए एडन को बहुत मारते हैं। वहीं एली के लाख पूछने पर भी जब एडन उसे एल्फी का एड्रेस नहीं बताता तो एली उसे गोली मार देती है। उसको देखकर डायरेक्टर रिटर हैरान हो जाता है। तो एली रिटर और डॉक्टर को कंट्रोल रूम में लाकर खुद ही एल्फी को ढूँढने लगती है। वहीं थोड़ी देर में एडन को होश आ जाता है। वो अपने पास खड़े दोनों आदमियों को मारकर अपना हार्ट फेल होने से बचाने के लिए कुछ इंजेक्शन लेता है। इतने में एली एल्फी को ढूंढ लेती है, लेकिन असल में उसने रिटर को बेवकूफ़ बनाकर मास्टर फ़ाइल को एल्फी को ही भेज दिया था, क्योंकि एली को अब सब कुछ याद आ चुका था। लेकिन किसी कारण से वो फ़ाइल सेंड नहीं होती तो एली उन दोनों को बेहोश करके अपनी बिल्ली को लेकर वहाँ से भाग निकलती है। फिर रिटर के होश आते ही वो खतरे का अलार्म बजा देता है। एली हथियारों के रूम में आकर वहाँ से कुछ हथियार लेने लगती है, लेकिन तभी वहाँ एडिन आ जाता है। एली उसको सरेंडर करती हुई समझाती है कि उसने दिल पर नहीं, बल्कि वेस्कुलर कॉरिडोर पर गोली मारी थी, जो दिल के ठीक दो इंच ऊपर होता है और जिससे तुम्हारा खून ना बहे, मैंने वहाँ रुमाल लगा दिया था। अब एडिन को समझ आ जाता है कि एली ने उसकी जान बचाने के लिए ही उसे गोली मारी थी। उन दोनों को हथियार रूम में देखकर डायरेक्टर रिटर अपने लोगों को उनको मारने के लिए भेजता है। तो वो दोनों कलरफुल स्मोक बमों को फोड़ते हुए उसके धुएँ की मदद से वहाँ मौजूद हर एक आदमी को मारने लगते हैं। वो दोनों डांस करते हुए सबको मारते चले जाते हैं और एसी डॉग से निकलकर नीचे बेसमेंट में आ जाते हैं। वहाँ दुश्मनों की गोली की वजह से तेल के पाइप फट जाते हैं, जिससे तेल पूरे फ्लोर पर गिर जाता है। तेल गिरने की वजह से अब वो लोग वहाँ पर गोलियाँ नहीं चला सकते थे। ऊपर से वहाँ पर अब खड़ा होना भी दुश्वार हो रहा था। तो वो लोग धीरे धीरे एडन और एली की तरफ़ बढ़ने लगते हैं। तभी एली को याद आता है कि वो बहुत बढ़िया आइस स्केटर है। तो वो जल्दी से दो चाकुओं को अपने बूट के सोल पर लगाकर उस तेल के ऊपर स्केटिंग करने लगती है और फिर सभी आदमियों को मारना शुरू कर देती है। अब वो जैसे ही कार्लोस को मारती है, तभी रिटर सबको गोली चलाने का आदेश दे देता है। लेकिन एली उन सबसे पहले बंदूक उठाकर स्केट्स पर रोल करती हुई सबको गोलियों से भून देती है। उसके बाद वो सर्वर रूम में आकर फ़ाइल को फिर से भेजने की कोशिश करती है। लेकिन रिटर के वहाँ आ जाने पर उसको पता चलता है कि फ़ाइल सेंड करने के लिए रिटर की आँखों की रेटिना का स्कैन करना पड़ेगा। अब इससे पहले वो उसकी आँखों की रेटिना का स्कैन कर पाते, तभी एली की बिल्ली रिटर के ऊपर कूदकर उसकी आँखें नोच लेती है। एली फ़ाइल सेंड करने के लिए दूसरा रास्ता खोजती हुई फ़ाइल को सैटेलाइट के थ्रू भेजने के लिए एडन के साथ छत पर आ जाती है।
वहाँ वो दोनों देखते हैं कि वो किसी बिल्डिंग में नहीं बल्कि पानी के जहाज़ पर हैं और इसीलिए नीचे पाइप्स में इतना तेल था। तभी एली को वहाँ सैटेलाइट डोम मिल जाता है। वो उसके थ्रू मास्टर फ़ाइल को एल्फी को भेजने लगती है। एल्फी को फ़ाइल रिसीव होने लगती है, लेकिन तभी डॉक्टर वहाँ आकर अपनी डांसिंग डॉल म्यूज़िक से एली को सम्मोहित करके उसके दिमाग में पहले से ही बैठा कोड्स को एक्टिवेट करके उससे ही एडिन पर हमला करवा देती है। अब इससे पहले एली एडिन को जान से मार देती, तभी क्यारा वहाँ आकर डॉक्टर के सिर पर जोरदार वार कर देती है, जिससे डांसिंग डॉल उससे हाथ से गिरकर टूट जाती है और म्यूज़िक बंद हो जाता है। तभी एली को होश आ जाता है। क्यारा को ज़िंदा देखकर एली उससे पूछती है, तुम ज़िंदा कैसे हो? तो क्यारा बताती है, वेस्कुलर कॉरिडोर का आइडिया मैंने ही दिया था, क्योंकि मुझसे अच्छा एक्सपीरियंस किसी और को हो ही नहीं सकता। क्यारा पिछले पाँच सालों से डिवीज़न के अंदर ही चुपचाप काम कर रही थी। इधर एल्फी पूरी मास्टर फ़ाइल डाउनलोड कर लेता है। अब डिवीज़न को खत्म करने के लिए आखिरकार उसके पास सबूत थे, जिसे लेकर वो बहुत ज़्यादा खुश हो जाता है। अब घर लौटते समय एडिन एली को किस करता है। वो डायरेक्टरेट के जहाज़ को उड़ा देते हैं, जिससे पूरा डायरेक्टरेट ही खत्म हो जाता है। और इसी तरह से एली अपनी फिफ्थ बुक की एंडिंग लिखती है और वो उसकी नोवेल की आखिरी बुक होती है। अपनी बुक को रीड करती हुई एली अपने कैरेक्टर्स की एंडिंग को बताती हुई कहती है, डायरेक्टरेट के हर एक एजेंट को पकड़वाने के लिए एल्फी को सीआईए की तरफ़ से मेडल मिला। क्यारा ने अपनी टेक्नोलॉजी से बहुत सारे पैसे कमाए। वहीं एजेंट Argylle और एडन, जो कि पार्टनर्स थे, उन्होंने आगे भी हमेशा साथ रहकर ही काम किया। तभी एक आदमी उनसे सवाल करने के लिए खड़ा होता है। उसका चेहरा, कद और काठी बिल्कुल वैसी ही होती हैं जैसे एली ने अपने एजेंट Argylle को सोचकर बनाया था। उसे देखकर एली चौंक जाती है और ये कहानी यहीं खत्म हो जाती है।
आशा करता हूँ कि आप सभी को ये एक्सप्लेनेशन पसंद आई होगी। और भी मूवी के एक्सप्लेनेशन सुनने के लिए आप हमारे इस चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें।